हेलो, कैसे हैं आप लोग? बताना मुझे ज़रूर कमेंट में। आज हम बनाएंगे चाट। रात का बचा हुआ रोटी होता है ना, उसे हम या तो फेंक देते हैं या फिर कुत्ते या गाय को दे देते हैं, लेकिन उस रोटी को भी हम यूज कर सकते हैं। उसी का हमने यहाँ पे जो है चाट बनाया है। खाने में बहुत टेस्टी लगता है, यूनिक ट्रिक है, तो इसे एक बार ट्राई करना बनता है। तो देर किस बात की, चलो फटाफट से इस चाट को बनाना शुरू करते हैं। अच्छा सुनो ना, चाट बनाने से पहले कुछ खड़े मसाले को हम रोस्ट कर लेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे लेंगे एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया, उसके बाद यहाँ पे लेंगे एक छोटा चम्मच सौंफ, उसके बाद यहाँ पे लेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। आपके घर में और भी कोई मसाले हो ना, आपको लगता है जिससे कि हमें फ्लेवर अच्छा मिल सकता है, तो उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल जो है इन खड़े मसाले को हम भून लेते हैं। कढ़ाई का टेम्परेचर देख लेते हैं, तो परफेक्ट है हमारा टेम्परेचर। अब इसमें हम डाल देते हैं ये खड़े मसाले और इन्हें जो है करीब करीब एक से डेढ़ मिनट जो है हम भून लेंगे। आपको यहाँ पे मसाला बिल्कुल भी नहीं जलाना है, नहीं तो आपका जो फ्लेवर है ना वो ख़राब हो जाएगा। मसाले हमारे भुन चुके हैं, तो चलिए कटोरी में निकाल लेते हैं और इन्हें जो है दरदरा कूट लेते हैं। मसाले हमने कूट लिया है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए अब चाट बनाना शुरू करते हैं। तो चाट बनाने के लिए वही हमारे पास दो बचे हुए रोटी थे रात वाले, अब इन्हीं का जो है हम चाट बनाएंगे। तो इसके लिए जो है सबसे पहले इसके ऊपर घी से मालिश करना होगा। तो चलिए यहाँ पे जो है हम घी डाल देते हैं। आप चाहे तो घी के जगह भी रिफाइन ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी अच्छा है, लेकिन घी से होता ही है ना कि हमारा जो रोटी होता है ना वो खस्ता बन जाता है। यहाँ पे हम भर भर के जो है घी का इस्तेमाल करेंगे, दो चम्मच, क्योंकि हमारे पास दो रोटी है तो दो चम्मच हम यूज कर लेते हैं ताकि पूरे रोटी के अंदर अंदर तक जो है हमारा घी पसर जाए, मतलब कि फैल जाए। तो चलिए दोनों को एक दूसरे से चिपकाते हैं और आराम आराम से जो है इन्हें हम लगा लेते हैं। तो अब ये देखो हमने रोटी को घी से अच्छे से मालिश कर दिया है। अब चलिए इन्हें जो है हम सेक लेते हैं। वही कढ़ाई में हम सेकेंगे जिसमें जो है हमने मसाले को भुना था। जिस तरफ से घी ज़्यादा लगा है उस तरफ से पहले जो है हम इस रोटी को डाल देते हैं और उसके बाद जो है इन्हें सेकेंगे। अब यहाँ पे एक जो है इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है कि हमारा जो गैस का फ्लेम है ना, आप ये जल्दबाजी मत करना कि जल्दी से हमारा जो रोटी है वो पापड़ बन जाए, तो उसके लिए आप जो है हाई फ्लेम पे इन्हें सेक लेना। आपको इन्हें जो है लो मीडियम फ्लेम पे जो है सेकना है। करीब करीब दो रोटी को सेकने में आपको जो है तीन से चार मिनट का वक्त लग जाएगा। बीच बीच में जो आपको पलट पलट के सेकते रहना है, इक्वली जो है आपको पकाना है। तो ये हमारा जो रोटी है अच्छे से पक गया है, आप ये देख सकते हैं, और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी हो चुका है। चलिए हम आपको चिमटे से दिखा देते हैं नज़दीक से, आपको यहाँ पे इसके टेक्सचर से पता चल जाएगा कि ये जो है कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। वैसे फ़िलहाल बहुत गर्म है, इन्हें जो है थोड़ा सा ठंडा करके ही हम चाट बनाएंगे। निकाल लेते हैं हम वापस से। अब चलिए आलू वाला मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। तो उसके लिए कढ़ाई में डालेंगे वापस से तेल और इसमें जो है ना उबले हुए हम आलू को डाल देते हैं। हमने जो है यहाँ पे आलू को पहले से उबाल के रखा था, तो वही आलू को यहाँ पे मैश करके जो है इसी कढ़ाई में हम डाल देते हैं और उसके बाद जो है इस आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे 20 से 30 सेकेंड और उसके बाद जो है इसमें और भी हम मसाले को ऐड करने जाएंगे। तो चलिए आलू को यहाँ पे मैश हमने कर लिया है, अब इन्हें जो है एक बार हम चला लेते हैं। तो स्पैचुला की मदद से जो है हम चला लेते हैं। गैस का फ्लेम जो है आपको यहाँ पे लो मीडियम पे रखना है। एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि कोई भी खाना आप बना रहे हो तो गैस के लो मीडियम पे जब बनाइएगा ना तो उसका जो कुकिंग होता है ना वो बहुत अच्छे से होता है। अब चलो इनमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो वही कूटा हुआ मसाला एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं गरम मसाला, एक छोटा चम्मच स्प्रिंकल कर देते हैं। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच, उसको भी स्प्रिंकल कर देते हैं, ऑप्शनल है। एक छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देते हैं। उसके बाद जो है इन्हें हम चलाते हुए भून लेंगे लगभग एक से डेढ़ मिनट। हमने यहाँ पे भून लिया अच्छे से और हमारा आलू वाला मसाला भून चुका है। तो अब चलिए चाट बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। चाट बनाने के लिए हमने सामग्रियों का मेला लगा दिया है। इसमें हम इस्तेमाल करेंगे मीठा दही, जिसमें हमने सिंपली एक चम्मच चीनी का इस्तेमाल करके फेंट लिया है दही को। उसके बाद यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे भुजिया, जो पाँच रुपये के पैकेट्स में भी आते हैं, उसी का इस्तेमाल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर आधा छोटी चम्मच। उसके बाद यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे ये चाट मसाला आधा छोटा चम्मच। उसके बाद हमारे पास ये है वही कूटे हुए मसाले जो बचे हुए हैं, इसका इस्तेमाल कर लेंगे। और ये आलू का मसाला है हमारे पास। और इसके बाद यहाँ पे प्याज काटा हुआ और उसके साथ हरा मिर्च और साथ में जो पुदीने के पत्ते हैं। तो चलिए चाट बना लेते हैं। सबसे पहले जो है ये हम रोटी को क्रश कर लेंगे, जो हमने पापड़ बना दिया था इस रोटी का। तो दोनों रोटी का हम इस्तेमाल यहाँ पे कर लेंगे। इस रोटी को भी हम इसमें क्रश करके डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है हम चलिए अब दही को डाल देते हैं। यहाँ पे आपने देखा होगा कि बीच बीच में मक्खी आ रहा है, क्योंकि एक तो गर्मी का टाइम है और उसके बाद जो है दही पे मक्खियाँ आने लगती है किचन में। उसके बाद यहाँ पे जो है हम इसके ऊपर से प्याज को डाल देंगे। चलिए पहला बैच में प्याज को हमने डाल दिया है। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं वही हमारे पास जो आलू वाले मसाले हैं, इसको हम डाल देते हैं, थोड़ा सा फैला देते हैं इसके ऊपर से। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं ये हमारे कूटे हुए मसाले, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देते हैं। वैसे ये मसाला खाने में बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आधा छोटा चम्मच। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं ये हमारा हरा मिर्च, नहीं खाते तो इसे हटा भी सकते हैं। उसके बाद टोमेटो सॉस डाल देते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे टमाटर को काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन हम मेरे पास नहीं है अवेलेबल तो हमने टोमेटो सॉस का इस्तेमाल किया है। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे वही हमारे काली मिर्च पाउडर और साथ में चाट मसाला थोड़ा सा। उसके बाद इसमें अब हम डाल देते हैं वापस से थोड़ा सा प्याज, रिपीट कर रहे हैं इस प्रोसेस को। और उसके बाद इसमें लास्ट में हम डाल देंगे यही भुजिया, इसके ऊपर से काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है और भुजिया से ही आपका चाट जो है निखर के आता है। तो हमने कुछ इस तरह से चाट बनाया है और उसके बाद इसमें हम जो है पुदीने के पत्ते से भी जो है गार्निश कर सकते हैं, है ना। बहुत आसान, हमने रोटी से चाट बनाया है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करना और मुझे नीचे कमेंट में बताना कि आपको कैसी लगी यह रेसिपी। वीडियो को यहाँ तक देख लिए हैं, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपका बचा हुआ खाना बर्बाद होने से बचा हो तो Like और Share करना ना भूलना। इस चैनल पे नए आ रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन ऑल प्रेस कर लेना ताकि हमारी ऐसी ही यूनिक वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ताकि आप जो है जल्द से जल्द देख पाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।